Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज हम एक इंटरनेशनल salad बनाने जा रहे हैं और वो है Moroccan sweet potato salad. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और बाकी salad से थोड़ा हटके बनाना बहुत आसान और खाने में बड़ा मज़ेदार। ये बनाना इतना इजी है कि आप कमिंग सीजन में इसे डेली बना लेंगे, क्योंकि इसका जो इंग्रेडिएंट है वो बहुत इजीली अवेलेबल होगा और सीजनल है। आप इस मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी एक स्टेप मिस ना करें इस salad को टेस्टी बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना salad Moroccan sweet potato salad. But उससे पहले please subscribe my channel and press the bell icon. So let's cook. इस salad का मेन इंग्रेडिएंट sweet potato. मैंने 250 ग्राम sweet potato को अच्छे से वॉश करा, देन उसे एक विसल तक मैंने इसे प्रेशर कुक कर लिया था। पानी ज़्यादा नहीं डालते हैं प्रेशर कुक करते हुए, बिल्कुल इतना सा जितने हमारे sweet potato टच करे बस। और एक विसल में देखिए इस तरह से हमारी sweet potato बॉईल हो जाएगी। और मैंने उस बॉईल पोटैटो को इस तरह के स्क्वायर पीसेस में देखिए सबको कट कर लिया है। आप भी इस तरह के छोटे-छोटे पीसेस में आप इन्हें कट कर लीजिए। देखिए बिल्कुल ज़्यादा सॉगी नहीं हुई है। आपको प्रेशर कुकर सिर्फ वन विसल, देन ये अपनी स्टीम में ही कुक हो जाएगा। हमारी ये sweet potato अब कट है और रेडी है salad बनने के लिए। इसे बनाने के लिए हम एक पैन में लेंगे वन टेबलस्पून बटर। बटर आप थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, बट वन टेबलस्पून के अराउंड बटर ज़रूरी है, हमारी क्वांटिटी जितनी है sweet potato की उसके अकॉर्डिंग। इसे अब अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। मुझे ये थोड़ी ज़्यादा बटरी टेस्टी लगती है, मैंने थोड़ा बटर ज़्यादा लिया है, otherwise one tablespoon is sufficient. इसे अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। बटर एक इसे टेस्ट भी देगा, एक फ्लेवर देता है, एक टेक्सचर देता है, बड़ा यम्मी बनाएगा। आप आगे आगे देखते जाइए। ये है हमारा एक और हेल्दी वर्जन हनी। हनी को हम इसमें अब ऐड करेंगे। ये जो salad होता है ये बहुत मीठा होता है बट टेस्टी बहुत होता है। इसमें हम मिक्स करके इसे एक हल्का सा कैरमल की तरह रेडी करने जा रहे हैं। हम एक कैरमल सॉस बनेगी अभी जिसमें हमारा salad बनेगा। इसको अच्छे से आप मिक्स कर लेंगे हम बटर और हनी को। हमें इसे कंटिन्यूसली स्टर करना है। और अभी हमें डाल रही हूँ हाफ कप पानी, ये वन टीस्पून के अराउंड दालचीनी पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, बहुत अच्छा एक रिफ्रेशिंग सा फ्लेवर होता है इसका। सॉल्ट आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दालचीनी एक इसे एक फ्लेवर देगा, हल्दी इसे एक कलर देगी और सॉल्ट आपका बड़ा अच्छा खट्टा मीठा सा सॉल्टी एक बहुत अच्छा salad रेडी होने वाला है। अब इसे हमने कंटिन्यूसली स्टर करना है ताकि सब इंग्रेडिएंट जो मैंने इसमें मसाले ऐड करे हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए और ये एक थिक ग्रेवी बन जाए, जैसे एक कैरमल सॉस होती है ना, थिक स्टिकी सी, वैसी। पानी हमने इसलिए डाला है ताकि जो हनी हमने डाला है, बटर है, वो जले नहीं, बहुत ज़्यादा भी वो स्टिकी ना हो। हमें देखिए कैरमल सॉस की तरह इसे एक बनाना है। ये sweet potato को अब मैं इस कैरमल सॉस में मिक्स कर रही हूँ। हमारी जो सॉस है वो हल्की सी थिक हो चुकी है। देखिए अभी आसपास इसके बिल्कुल अच्छे से लिपट जाएगी। गैस आप लो टू मीडियम ही रखें, ज़्यादा हाई फ्लेम पे बिल्कुल कुक मत करें। ये देखिए ये कितना अच्छा शाइनिंग आ गई है उस कैरमल की। sweet potato देखने में ही बड़ा यमी लग रहा है। sweet potato कमिंग वेदर में बहुत मिलेगा। इसे और हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसमें डाले हैं आलमंड्स। हम मीठे आलमंड्स भी लेकर आते हैं ना, मार्केट में मिलते हैं विंटर सीजन में, वो सब इस आज salad में मिलने वाला है। मैंने थोड़े से कैश्यूज भी डाल दिए हैं। वो कैरमल जब इन ड्राई फ्रूट्स के आसपास भी लिपटेगी ना, उनका भी अलग ही फ्लेवर आ जाएगा। बड़े टेस्टी बनने वाले हैं ये salad. ये देखिए देखने में कितना हेल्दी है, sweet potato भी हेल्दी होता है। और यहाँ मैंने ये ली है थोड़ी सी किशमिश, जिसे मैंने पानी में डिप करा था, और ये थोड़े से केसर के स्ट्रिंग्स, इसे भी मैंने पानी में पहले ही डिप करके रखा हुआ था। किशमिश पानी में डिप करने से थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है, इसीलिए मैंने उसके बीच में पहले ही पानी डालकर रखा था। उसका पानी यूज नहीं करेंगे हम, पानी फेंक देंगे, बट रेजन्स को निकाल के हम अपनी डिश में ऐड करेंगे ताकि वो सॉफ्ट रहेगी। केसर एक अच्छा एक कलर देगा, एक टेक्सचर भी देगा, थोड़ी सी रिचनेस आ जाती है। देखिए केसर के स्टिंग्स कितने सुंदर लग रहे हैं। और ये है रोस्टेड सेसमे सीड्स। मैंने सेसमे सीड्स को ड्राई रोस्ट कर लिया था और हम इस salad में ऐड कर देंगे। ये भी एक एक टेक्सचर भी देगा, लुक भी देगा, नो डाउट। और सेसमे सीड्स वैसे भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं, विंटर सीजन में बहुत हेल्दी है ये डिश। थोड़ा सा ग्रीन कोरिएंडर आप एंड में डालिए ताकि कोरिएंडर का कलर बिगड़े नहीं और salad में एक और कलर एनहांस होकर आएगा। ड्राई फ्रूट्स ने तो अपना नेचुरल कलर दिया ही है और ये ग्रीन कोरिएंडर इसे एक और कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। देखिए कितना मजा आ रहा है ना salad देख देख के ही। कुछ भी नहीं है इस salad में, बहुत सिंपल है और health no doubt unlimited, taste unlimited और सीजनल डिश है हमारी। आप बोर हो चुके होंगे वो नॉर्मल sweet potato से। देखिए रेडी हो चुका है।
तैयार हो गया हमारा Moroccan sweet potato salad. वो बोरिंग sweet potato से हटकर ये आप salad ट्राई कीजिए, फुल ऑफ हेल्थ है, फुल ऑफ न्यूट्रिशंस है और आप इसे ठंडा भी बना सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। जब मन करे बच्चों को पैक करके दे दीजिए, खुद अपना जब मन करे आप इसे खाइए, बनाइए, खाइए, खिलाइए और अपने एक्सपीरियंसेस Divya's Kitchen में ज़रूर शेयर कीजिए। और मुझे ज़रूर बताइए आप ऐसी कौन सी रेसिपी देखना चाहेंगे Divya's Kitchen में, मैं बिल्कुल ट्राई करूंगी कि मैं आपसे वो शेयर करूं। Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.